मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन दबाएं और मेरे नियू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसके लिए आप बैल आइकन को प्रेस करना ना बुले नमस्कार दोस्तों मैं संजय चौली आज के वीडियो में आपको टैटू लाइन वर्क के बारे में बताने जा रहा हूं कि परफेक्ट लाइन जो है और उसकी प्रैक्टिस कैसे करने आपको क्योंकि बिगनर आटिस्ट जो है वो प्रफेक्ट लाइनिंग में एक्सपार्ट नहीं होते जिसके विसे उनका टैटू सही नहीं बनता और टैटू का सही लुक आने के लिए लाइन वर्क का प्रफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है ताकि जो टैटू जो बना हुआ है वो कि इसमें क्या बना हुआ है तो कि अगर आप लाइन वर्क होके नहीं है तो आपको टैटू का एक्ट्वल में चाहिए वो आरी बाया चैट्व जो दीख रहा है वो क्या बना है वह भी विजीवल नहीं हो आगा इसलिए टैट्व का लाइन वक होना बहुत अच्छा जूरी स्टॉंग होना जुरूरी है और स्टॉंग जो टैटू है वह लाइन मुट परफेक्ट होने पर नज़र आएगा अब आपको यह दिखाने जा रहा हूं कि टैटू का लाइन वोग जो है प्रॉफेक्ट लाइनिंग कैसे करनी है उसकी प्रेक्टिस कैसे करनी है ताकि आपका जो हेंड है वो लाइन वर्क के लिए प्रफेक्ट सेट हो सके पेपर वोड पे प्रिंट आउट निकालकर रखा हुए हमने एफोर साइस के शीट पे उसमें हमने एलफबेट निकाल रखे हैं करेंगे वह नजर नहीं आएगा हमें क्योंकि पहले से ही डाग बना होगा इसलिए हमें इसका प्रिंट आउट जो है बहुत ही लाइट निकलेगा क्योंकि अब मशीन के लिए हमें क्या करना है हम पैंसिल यूज करेंगे इसके दो तरीके है या तो हम इस पूरी जो ग्रेप है इसको बाहर निकाल ले और पैंसिल को इसके अंदर लगा ले जो भी एक्स्ट्रा है उसको काट लेंगे या फिर मेबाई के लिए टाइट करने हो लिए मिशीन है इसलिए मैंने क्या क्या है मसीन के लिए पैंसिल अलड़ी काट करके रखी हुई है इसको मैंने इसमें लगा लेना है जितनी जोट है इतनी कुछ टिप के कॉर्डिंग जैसे होती है वैसी हट कर लेना है और इसमें मुझे प्रैक्टिस करना है मैं पहले वीडियो में भी दा रखा हूँ कि मैं मशीन को कैसे होल्ड करना होता है 45 डिग्री पर एंगर पर और हमें इसमें आउट लाइनिंग के प्रैक्टिस करने ही है हमें पैंसिल में इसलिए यूज किया है क्योंकि इस एक तो हमें आदत हो जाएगी हमें मसीन को होल्ड करने की और चलाने की कि यौठ पैंशिल्स करेंगा गोए चैना को मनें पार स्टाइब आज़े के दीरे दीरे बनाना है और ब्रॉपर अट्लैनिंग चलानी है कि अगे कई यह नहीं कि हमें यहसे रॉय कि और एक बार में आउट्लैनिंग करते हैं ऐसे नहीं करना मैं बनता है व्हासे हमें हमें प्रैक्ट्रेक्ट्रिश करनी है है बिलकुल देरे-दnee उससी स्टैपस में कि अल्फ़वेड में हरते दे की लाइन्स कोट होती है और प्रैक्ट्रिस करने के बहुत अच्छा रहे गा कि दीरे दीरे प्रैक्टिस करना में एक एक लाइन दीरे दीरे बनाना है इस तरह से प्रैक्टिस करने का हमारा में मक्सद यह है कि हमारी मसीन पर जो है वो हमारी मसीन के जुग्रेप फैस पर हमारा पकड़ सही बने हमें किस तरह से लाइनिंग करना है मसीन वाइबरेट ना ह अगर आपने से एग। आपकी यू murders करता है तो और अच्छा आपकी आपने, आपने अपने स्लाइल यूंद अइप ऐंकbirds करने है। उस वक्त आपको मसीन को एक बार हटा जुरू लेना है वहाँ से, continue नहीं बनाना है, जैसे मैंने अभी यह लाइन बनानी है, तो यह मैंने लाइन बनाया, और उसके बाद मसीन को थोड़ सा हटा लेना है, क्योंकि आप हर बार जब भी आप tattoo बनाएंगे, तो इंक लेने के लिए आप मसीन को ज़रू हटाएंगे, उसको रैगलर तो बनाएंगे नहीं, इसलिए आपको ऐसे हटा हटा आगे हैं हाथ को प्रैक्टिस करनी है, आप इसमें चाहें तो साथ साथ सेडिंग भी कर सकते हैं, या बाद में भी कर लें, आप सेडिंग की प्रैक्टिस भी साथ साथ कर सकते हैं, बिल्कुल जैसे टाइट्व बना जाता है, उसी तरह ही आपको प्रैक्टिस करनी है, ड्राइंग की तरह प्रैक्टिस नहीं करनी है, टाइट्व के ही इसमें करनी है, कि जैसे tattoo बनाना है वैसे ही करनी है इलकुल दीरे दीरे करनी है और proper line wise करनी है अब मालिया हमें इसमें setting की फोड़ी सो practice करनी है तो इसमें हम वो भी कर सकते हैं हलका हलका कर लेते हुए setting प्लस feeling दोनों कर सकते हैं line में हमें machine CV चलानी होती है और setting में हमें जो machine है उसको ऐसे चलानी होती है अगर मैं इसको shading दे रहा हूं तो मैं machine को थोड़ा सा ऐसे चलाऊंगा dark to light तो इस तरिके से हमें practice करनी है आप print out अलगले निकाल सकते हैं अलगला alphabet निकाल लेंगे छोटे बड़े कर्व में अलगला fonts निकालेंगे इस तरह से आपको इसमें practice करनी है मैंने थोड़ा साब बना कर रखा हुआ है कुछ इस तरह साब बना सकते हैं practice कर सकते हैं मैं इसमें healthy setting भी दे रखी है कहीं कहीं पर तो आपको इस तरह से practice करनी है आपको लाइनिंग की और कर्फ की भी बिरुक्त सही से practice करनी है जैसे कि हम line बना रहे हैं उपर से भी हमें practice करनी है चला के और नीचे से भी practice करनी है क्योंकि हमें हर तरह से चलाना पड़ सकता है और हमें lining में एक चीज और practice करनी है वह क्या करनी है डार्क टू लाइट और लाइट टू डार्क जैसे कि यह डार्क है और यह लाइट पहले डार्क और यह देरे देरे लाइट यह practice बहुत है जरूरी है खासकर lining में और shading में यह दोनों काम आएगी इसलिए डार्क टू लाइट नीचे से भी और उपर से भी डार्क और लाइट डार्क और लाइट प्लस हमें इसमें जो machine को है वो पूरा movement के साथ practice करनी है ऐसे curve line के भी practice करनी है चोटे curve बड़े curve हम यह daily थोड़ा थोड़ा practice करना है एक एक पेस दो दो पेस धिरे धिरे हमारा हाथ automatically set हो जाएगा perfect lining को अपने भी बनने लगेगी क्योंकि line perfect रहेगा तो ट्रेट्व का मज़ा ही अलग होगा तो इस तरह साबको पैंसिल से practice करना है मैं आपको machine से practice करके दिखाऊंगा कि machine से कैसे practice करना है मैंने tracing already कर रखा है जर्मनिल लोग क्या करते हैं इसको फ्लैट पर practice करते हैं कोई भी लाइनिंग जो है फ्लैट रखते हैं tracing pad को करना हमें किसी की body पर बनाना होता है तो body के आपका होता है कर वोती है कि slope होता है चाहत रूट से कर बाड़ी होती है सीधी बाड़ी नहीं होती है तो हमें उस आप से practice करना थे उसके लिए हम एक card board का curve model बनाएंगे फिस पर practice करेंगे मेरे पास यह काड़ बोट पड़ा है बेस्ट है अब इसको हम खाड़के खराब करके इसको कर्ब मॉडर बनाएंगे जाल करती है यह करें बनाएंगेञाश सा यह करता है ड्लीकार अब हमाने मस्टों त्यार हो गया अब इसके पर हम ने जो ट्रेसिंग कर रखी है इसको टेप कर देंगे अब इसे पर हमें प्रैक्टिस करनी है मैंने इस पर स्टार डियाइंग बना रखा है स्टार डियाइंग बनाने का अब एक कारण है वह यह की जो स्टार होता है उसमें हर तरह की लाइन्स होती है एक ही एंगल से हमें डेपर लाइन petite Put से लयए के मिल जाएगी ट्रेडीलाइन भी मिल जाएगी हरंगी इक लाइनस मिल जाएगी क्या मैंने क्या हूंन तो सकते वार बार डर इसलिए यसको तरफ ही रखके एक तरफ रखके लिगे हम इसको प्रैक्स करेगे हमें सार्प एरिया है जो कॉर्न्र होता है यह हमें कि छुछा कंना कि असलिय कर दोलं कि छोगों क्यों होते हैं वह नहीं सबसे लाश्ण में Tapi…. और यहां के छोड़ देना इसी तरह के से हमें सारी लैंज बनानी है के करके इसको देरे देरे हमें इसको जब पहुंचना भी है तो बस ऐसे पहुंचना है हम कभी भी कोई आउट लैनिंग बनाएंगे चाहिए स्कीन पे हो या हम टैक्टिस रब कर दे हैं तो हमें आउट लैनिंग जो है वो प्रॉपर जो है रगड के नहीं साफ करना है हमें बिल्कुल अराम से इसको साफ करना है अब देखिए हम जब भी कोई लाइनिंग बनाएंगे तो हमें जो इंक जो होता है पिग्मेंट जो होता है ऐसे साफ करना होता है पर इसे को साफ कराब Kash covered टो क्या वागा रंग द्वेक दूसरा ओगा जो इसको अंतर हम आज बाडि के कटना इंक यह वह सांब फ़्ण हे थोड़ा बहुत रह जाएगा जासमें थो प्लफ करेंगे उसमें हमें नो तो इस तरिके से हमें प्रैक्स कर नहीं है अब देखिए अगर मैं इसको यहां से चलाता हूँ तो क्या फरकाता है करने से पहले चलाता हूँ तो क्या फरकाता है अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो कुछ फरक नहीं आएगा लेकिन अगर आप नए आर्टिस्ट हैं तो यह फरक आएगा मैं बतारे को क्या फरक आएगा मैं खोड़ा ख़राब करके दिखाऊँगा तो अभी बार चलेगा आपको काई को आप देखिए अगर मैं यहां से शुरुआत करता हो तो क्या फरक आयाया यहां पर बिल्कुल we go back at home कि यहां का जोक्तुसक्ड में होक्त हो चुक्ए क्योंकि यह वांगवे है area lony करने को इसलिए जब आप कॉर्नर को यूज कर रहे हैं तो कॉनर हमेशा लास्ट में होना चाहिए ताकि वह बिल्कुँ शार्प है उसकी जो एंडिंग है वह हमेशा लास्ट होनी चाहिए तो इस तेक इसको कर बनाया है ताकी हम जो हांत कर रहे हैं वहमें उसका शुर्थ मैसूस हो कि हम किसी की बॉड़ी पर बना रहे हैं अब आउस्ट लेंग एक कलर फिलिंग जो भी कर रहे हैं उस्टे मापको नशशित ध्यान लगना ए प्लस हम जब इस हांत का स्माल करने के लिए तो इसको भी ऐसे कर यहां से ऐसे टाइट करना है बॉडी को इसको खींचना है इसको खींचना है प्लस हमें इसको यहां से करना है अगर यहां से नहीं कर सकते हम इसको खींचेंगे प्लस जब हम मसीन चला रहे हैं तो मसीन चलाते वक्त भी हमें जो अपनी ये हतेली है इससे इसको बॉड़ी को ऐसे खींचना है खींचने के बाद हमें इस पर टैटू करना है पर टैट इससे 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 खींचना है जो अज़नों जो पर करता हैक पर बाद करता है हुआ है हुआ है है हुआ है है तो देखिए दोस्तों इस तरह के आपको लाइनिंग के प्रैक्टिस करनी है इस तरह से आप बार बार प्रैक्टिस करते रहें स्कीन पैड़ फे प्रैक्टिस करने से पहले आपको स्कीन प्रैक्टिस करनी है जब आपका लाइन प्रफेक्ट हो जाए तो आप इस प्रैक्टिस करें आपका उसके बाद आप टैट्टू हो खराब हो जाएगा तो यह तो अच्छा नहीं होगा इसलिए टैट्टू की पहरे प्रैक्टिस कर ल मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और खासके बिखना आपके जरू सब्सक्राइब बरें ताकि उनको कुछ सीखने मों मिले मेरे चैनल से और अगर आप कुछ सीखते हैं तो मुझे बहुत खुसी होएगी इस बात की मेरा ग्यान किसे काम आया और बेल आइकन को प्रेस करना ना बोले प्लस कमेंट में जरूर लिखे कि आप मेरे वीडियो में और क्या देखना चाहते हैं जो हो सकता है मैंने अभी नहीं दिखाया प्रिविएस वीडियो में तो आगे आप वीडियो में क्या देखना चाहते हैं करें मेरे वीडियो को शेयर जरू करें कि जो बिगनर आडिस्ट हैं उनको मेरे वीडियो देखने में कावधी को सीखने में मिलेगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब हो जरू करें